हेलो दोस्तों, welcome to Cyber Tech और मैं हूं आपका दोस्त एजाज शाह। फ्रेंड्स, revolotto token के बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है और उसमें पूरी डिटेल, मतलब बहुत ही डिटेल्ड वीडियो है, पूरे 18 मिनट की वीडियो। उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आप बहुत ही ज़्यादा डिटेल इस पर चाहते हैं तो वो वीडियो आप ज़रूर देख लें। लेकिन इस वीडियो में दोस्तों मैंने आपके साथ कुछ बातें करनी है। अगर आप इसको बाय कर चुके हैं तो भी आपके लिए वो चीज़ अच्छी होगी। अगर दोस्तों आपने ये टोकन अभी तक बाय नहीं किया लेकिन आप पंपिंग डंपिंग किस्म का कोई टोकन अगर ढूंढ रहे हैं तो मेरा ख्याल है कि ये आपके काम की बात नहीं होगी, क्योंकि आपको यहाँ प्रॉफिट तो ठीक है दो दिन में भी मिल सकता है, लेकिन अगर कोई ज़्यादा अच्छा ज़बरदस्त किस्म का प्रॉफिट आपको चाहिए तो फिर ये टोकन आपके काम का है, क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा और अच्छा जो प्रॉफिट बना सकते हैं, इनका जो कॉन्सेप्ट है अपने प्रोजेक्ट को चलाने का वही कुछ ऐसा है कि होल्डर्स को ज़्यादा देर तक, कम से कम तीन महीने तक जो होल्ड करेंगे उनको एक ज़बरदस्त प्रॉफिट यहाँ से मिल सकता है। तो मेरा ख्याल है कि ये जो प्रोजेक्ट है, मैंने जितना इसको स्टडी किया है, ये बहुत ही एक सीरियस किस्म के जो लोग हैं या ट्रेडर हैं उनके लिए है, ठीक। बाकी डे ट्रेडिंग अगर आप करना चाहते हैं तो फिर कोई और कॉइन भी आप देख सकते हैं। वैसे ये जो मेरी बात है दोस्तों, इसको समझने के लिए आप इनका वाइट पेपर अगर स्टडी करेंगे तो ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। अब आसानी ये है कि इनका वाइट पेपर आपको फॉर एग्जांपल बंगाली ज़ुबान में भी मिल जाता है और इंडियन मतलब हिंदी में भी मिल जाता है, पाकिस्तानी इसको उर्दू में भी पढ़ सकते हैं, इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं, इंडियन और मतलब पाकिस्तानी सारे। अगर आप इंग्लिश अच्छी जानते हैं तो इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं, जैसे भी बेहतर लगे। तो टोटल 15 लैंग्वेजेस में इनका वाइट पेपर मौजूद है। मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने अभी इसको इंग्लिश में खोला हुआ है और यहाँ पर आप खुद जो है ना वो देख सकते हैं, Revolotto is a lotto that will give you a hundred percent jackpot if you are holding with patience. मतलब सब्र के साथ अगर आप इसको होल्ड करते हैं तो आपको 100% यहाँ पर जो है वो प्रॉफिट मिलेगा। अब 100% से मुराद ये है कि ऐसा नहीं कि आपने अगर यहाँ पर आज सौ डॉलर लगाए तो तीन महीनों के बाद आपको जो है वो 200 डॉलर होके मिलेंगे। अब कहने का मतलब ये नहीं कि 100% का मतलब यहाँ पर है दोस्तों श्योरिटी, श्योरिटी मिलती है कि आपको यहाँ से प्रॉफिट और अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। अब जब हम दोस्तों इस टोकन के बारे में बात करते हैं तो मैं आपको यहाँ पर अर्ली वीडियो में ही बता देना चाहता हूँ ताकि आपका जो ट्रस्ट है वो बिल्ड हो जाए, क्योंकि बहुत सारे लोग समझते हैं कि यार न्यू टोकन है तो ये स्कैम होगा या पता नहीं क्या होगा। यहाँ पर जो मैंने आपके साथ चीज़ें शेयर करनी है, नंबर वन पर आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ये जो टोकन है, फर्स्ट ऑफ ऑल आप देखिए इसकी इस वक्त जो प्राइस है वो दोस्तों 0.16 मतलब तकरीबन 16-17 सेंट इसकी प्राइस चल रही है, ठीक है। 24 आवर में इसने 1748 मतलब तकरीबन साढ़े सत्रह सेंट तक इसकी प्राइस जा चुकी है। और ये मैं इसको इसका चार्ट भी आपको दिखा देता हूँ, ये वन डे का चार्ट है।
मैंने जो इसमें दो दिन पहले वीडियो दोस्तों रखी थी उस वक्त इसकी प्राइस चल रही थी टेन सेंट, मतलब दो दिन में इसकी प्राइस में सेवन सेंट्स का जो है वो डिफरेंस आ चुका है और इसकी प्राइस सेवन सेंट्स अप हो चुकी है। अब जिन जिन दोस्तों ने उस वक्त बाय किया होगा वो ज़रूर मुझे दुआएं देते होंगे और कहते होंगे कि यार एजाज भाई ने एक अच्छा टोकन बताया कि जिसमें आपने फॉर एग्जांपल अगर सौ डॉलर इन्वेस्ट किए होंगे तो इस वक्त आपके एक सौ सत्तर डॉलर तकरीबन वहां पर हो चुके होंगे या एक सौ साठ डॉलर। तो यहां पर जो मैंने आपको चीज़ एक्चुअल बतानी थी वो दोस्तों ये कि कॉइन मार्केट के पर लिस्टिंग ये हो चुकी है। साथ ही साथ आपको ये भी बताता चलूँ कि आप यहाँ पर अगर देखें, ये मैंने आपके सामने लिखा है और इंटर पर क्लिक करता हूँ तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर इसकी प्राइस शो हो रही है और ये revolotto आपको यहाँ पर शो हो जाता है। रैंकिंग यहाँ पर नॉट अवेलेबल है, लेकिन अगर मार्केट के पर देखें तो रैंकिंग आपको 4370 मतलब 4370 पर इसकी जो है वो मार्केट रैंकिंग अभी आपको मिलती है। क्योंकि आप अगर इसकी मार्केट कैप देखें तो सिर्फ दोस्तों 34 करोड़ और 52 लैक्स, तकरीबन साढ़े चौंतीस करोड़ यहाँ पर इन्वेस्टेड अमाउंट है इस वक्त तक, ठीक है। तो मार्केट कैप इतनी बड़ी नहीं है। अब ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ना बार बार, ये इसलिए बता रहा हूँ कि आप खुद अंदाज़ा करें कि पोटेंशियल कितना मौजूद है। रिव्यू में अगेन आपके सामने इस वीडियो में भी करूंगा इस टोकन के बारे में, ऑलरेडी किया हुआ है, वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। लेकिन पोटेंशियल आप यहां से मार्केट कैप को देखकर ही अंदाज़ा कर सकते हैं कि फॉर एग्जांपल यहां पर दोस्तों चौंतीस करोड़ इस वक्त इन्वेस्टेड हैं, ठीक है। अगर चौंतीस करोड़ और हो जाए तो ये प्राइस जो है वो चली जाएगी बत्तीस सेंट तक। लेकिन सिर्फ प्राइस पर जो इम्पेक्ट है दोस्तों वो मार्केट कैप का यहाँ पर नहीं होता। जो अच्छी बात है इनकी वो ये है कि साथ ही साथ इनकी बर्निंग्स भी होती जाती हैं। ये आप यहाँ पर जो लास्ट वाला ऑप्शन है, ये जो रेट आपको नज़र आ रहा है, आप देख सकते हैं five percent on each trade burn. तो ये जो बर्न हो रहा है सेम टाइम पर, अगर दोस्तों ये कॉइन मार्केट कैप पर आपको जो अभी मैंने मार्केट कैप दिखाई इसकी वही रहे, लेकिन बर्निंग का सेशन चलता रहे, जिस तरह ये फाइव परसेंट बर्न हो रहा है हर ट्रांजिशन पर या ईच ट्रेड पर, तो अल्टीमेटली मार्केट कैप वही रहेगी, लेकिन प्राइस जो है वो बढ़ती आपको नजर आएगी। अब ये सारा इन्होंने जो टोकनॉमिक्स दोस्तों बनाई है वो इस तरह बनाई है कि आप जब इसके सौ डॉलर के बाय करते हैं इसको, तो एक्चुअली आपको ये अस्सी डॉलर के मिलते हैं। बाकी ट्वेंटी परसेंट जो है वो कहाँ चला जाता है इसका, वो समझना बहुत ज़रूरी है। आप यहाँ पर देख सकते हैं on each trade nine percent added to the liquidity, ठीक, नाइन परसेंट जो है वो लिक्विडिटी में चला जाता है। अब ये लिक्विडिटी मतलब क्या है मैं समझाता हूँ आपको। और सिक्स परसेंट आप देख सकते हैं on each trade six percent to the holders, her trade पर सिक्स परसेंट जो है वो होल्डर्स को चला जाता है। लेकिन ये जो नाइन परसेंट है दोस्तों, ये भी एक ऐसे वॉलेट में चला जाता है, ऐसी लिक्विडिटी में चला जाता है जो कि फिर थ्री मंथ्स के बाद फिर उसकी रीडिस्ट्रीब्यूशन होती है। तो ये यहाँ से अगेन आपको जो है ना वो इस पूल में आ जाएंगे और आपको अर्निंग होगी। यहाँ से बर्निंग से अलग आपको फायदा होगा, जितने भी टोकन होंगे उनकी प्राइस बढ़ेगी और ये यहाँ से आपको अलग से मिलेंगे और यहाँ से आपको सिक्स परसेंट में से अलग से मिलते हैं अपने वॉलेट में। ये दोस्तों आपके सामने जो अभी मोबाइल पर आया है, मोबाइल की स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, ये इनकी रिसेंट अनाउंसमेंट है, आप देख सकते हैं and other milestone achieved, congratulations now Revolotto RVL officially listed on Bogged Finance. तो ये भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो ये आप पीछे देख सकते हैं मोबाइल की स्क्रीन के बिल्कुल बराबर में आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको BNB नज़र आता है और यहाँ पर RVL। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये यहाँ पर भी लिस्टेड है और आप यहाँ से भी इसको BNB के ज़रिए बाय कर सकते हैं। उसके लिए फॉर एग्जांपल आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो ऐसा ऑप्शन आ जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि आपको अपना वॉलेट जो है वो कनेक्ट करना पड़ेगा और आप यहाँ से बाय कर सकते हैं। वैसे ये आपको पैनकेक स्वैप से भी मिल जाता है, ये आपके सामने है पैनकेक स्वैप, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये RVL आप लिखा हुआ जो नज़र आ रहा है आपको यहाँ से भी मिल सकता है। दोस्तों आप इसकी ट्रेड जो है वो क्रिप्टो डॉट कॉम पर भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको मैं बता दूं, फॉर एग्जांपल जैसे मैंने बताया आपको कॉइन मार्केट कैप पर नंबर वन, कॉइन गीको पर नंबर टू, पैनकेक स्वैप पर नंबर थ्री, बॉग फाइनेंस पर नंबर फोर, उसके बाद क्रिप्टो डॉट कॉम पर नंबर फाइव। अब क्रिप्टो डॉट कॉम इनमें से ऐसी है जिसको हम सेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज कहते हैं, ठीक है। सेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज पर भी ये आ चुका है और बाकी जो डिसेंट्रलाइज्ड एक्सचेंजेस हैं दो, उन पर भी मौजूद है। और बाकी दो जो हैं दोस्तों, कॉइन गीको और कॉइन मार्केट कैप, ये ऐसे प्लेटफॉर्म है जहां पर किसी भी क्रिप्टो करेंसी मतलब के लिस्ट होने के बाद एक वहां पर ट्रस्ट बनता है कि अब ये प्रोजेक्ट यहाँ पर आया है तो इसकी पूरी डिटेल और ट्रांसपेरेंसी वहाँ पर शो हो जाती है। तो मेरा ख्याल है कि ट्रांसपेरेंसी को अगर देखा जाए या फिर ट्रस्ट की बात की जाए तो उसको गेन करने के हिसाब से ये अपना पूरा काम कर चुके हैं। और दोस्तों अगर आप इनका Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लें या Twitter हैंडल को देखें तो मुझे वहाँ से कुछ ऐसी अपडेट्स आई हैं कि बहुत ही जल्द डिफरेंट एक्सचेंजेस पर ये लिस्ट होने वाले हैं, क्योंकि इनकी प्राइस को अगर आप देखें या प्राइस में जो इंक्रीजमेंट आपको मैंने दिखाई है अभी, मैं चार्ट भी आपको दिखा दूंगा, अगर उसको देखें तो ये एक कामयाब प्रोजेक्ट कहा जा सकता है। मतलब ये इतनी सारी एक्सचेंजेस पर आने के बाद और इतनी प्रोग्रेस के बाद अब इस प्रोजेक्ट के नाकाम होने के चांसेस जीरो हो चुके हैं। That's what I think दोस्तों। अब यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल Safemoon को ले लें या Bitcoin को ले लें, ठीक है। Bitcoin में यह है कि 21 करोड़ उसकी सप्लाई है, लेकिन वो बर्न नहीं होती, मतलब उसके पास कोई बर्निंग का सिस्टम मौजूद नहीं है कि आहिस्ता आहिस्ता उसकी क्वांटिटी कम होती जाए। लेकिन उसकी जो अहमियत है क्रिप्टो स्पेस में, उसकी सबसे बड़ी वजह अगर हम देखें तो वो ये है कि वो फर्स्ट क्रिप्टो करेंसी थी जिसकी एडॉप्शन हुई और अभी तक वो लीड करती है। लेकिन कोई बर्निंग वगैरह का ऐसा सिस्टम दिया हो या स्टेकिंग का सिस्टम दिया हो जिसकी वजह से उसकी प्राइस में जो है ना वो इंक्रीजमेंट होती हो, ऐसी कोई बात नहीं है। ट्रांजैक्शन स्पीड भी अगर देख लें तो भी वो बहुत सारी इस वक्त की जो मौजूदा क्रिप्टो करेंसीज हैं एज़ कंपेयर टू देम वो बहुत ही कम है, लेकिन क्योंकि वो पहली क्रिप्टो करेंसी है तो उसको आज तक वही हैसियत हासिल है। लेकिन यहाँ पर जो मैं आपके साथ एग्जांपल शेयर करने वाला हूँ दूसरे नंबर पर है दोस्तों Safemoon का। अब Safemoon में भी एक अच्छा प्रोजेक्ट है वैसे, लेकिन Safemoon की प्रॉब्लम यह है कि उसकी जो सप्लाई है वो बहुत ही ज़्यादा है, मतलब लामहदूद सप्लाई है, और उसका जो बर्निंग सिस्टम है वो भी मैनुअल है। लेकिन यहाँ पर ऑटो बर्न सिस्टम में हर ट्रेड पे फाइव परसेंट जो है वो बर्निंग हो जाती है। Safemoon में ऐसी कोई बात आपको नजर नहीं आती। अब जो डिफरेंस है दोस्तों एक्चुअल जो जिस पर आपने गौर करना है वो ये कि नंबर वन पर revolotto के पास सप्लाई जो है वो भी कम है। नंबर टू दोस्तों यहाँ पर बर्निंग भी ऑटो है जो कि फाइव परसेंट एवरी ट्रेड पे होती रहती है। नंबर थ्री दोस्तों लिक्विडिटी है जहां से हर तीन महीने के बाद अगेन जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगी। अब ये सारी चीजें मिलकर क्या इंपैक्ट बनाएंगी, अल्टीमेटली जब कॉइन की क्वांटिटी जो है वो भी कम होगी, मार्केट कैप भी बढ़ेगी, तो आप खुद अंदाजा करें कि डे बाय डे जो है ना वो ज़्यादा से ज़्यादा चांस, बल्कि हंड्रेड परसेंट चांस मैं कहता हूँ, अगर टीम इसी तरह से काम अपना करती रहे तो इसकी प्राइस बहुत ज़्यादा बनने में कुछ ज़्यादा वक्त मुझे नहीं लगता कि लग सकता है। अब यहाँ पर एक और एग्जांपल आपको देता हूँ, वो जैसे मैंने आपको नाइन परसेंट वाला बताया, ये है जैसे, ठीक है, ये दोस्तों प्राइस पर बड़ा इंपैक्ट करता है, ये लिक्विडिटी में चला जाता है और इससे फ़ायदा ये होगा कि लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा होल्ड करेंगे। जैसे मैं आपको कह रहा हूँ कि आप इसको तीन महीने तक होल्ड करें, अब तीन महीने तक अगर आप होल्ड करते हैं तो तीन महीने के बाद यहाँ से जो रिवार्ड होगा लिक्विडिटी वाला वो आपको मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल आप हो या मैं हूँ, हम क्या करेंगे, कम से कम तीन महीने तक इसको होल्ड करेंगे। तीन महीने तक अगर हम इसको होल्ड करते हैं और यहाँ से जो परसेंटेज ट्वेंटी परसेंट कट जाता है उसमें से ये तो बर्न हो जाता है, ये भी डिस्ट्रीब्यूशन हो जाती है होल्डर्स में, बाकी ये बचता है ये भी लिक्विडिटी में चला जाता है दोस्तों, और ये बाद में आपको दिया जाएगा। अगर आप तीन महीने तक इसको होल्ड करते हैं तो इसका मतलब यह है कि हम सब इस लालच में आकर या हम सब इस प्रॉफिट को देखते हुए इसको कम से कम तीन महीने तक होल्ड करेंगे। अब होल्ड करेंगे तो उसका फ़ायदा ये होगा कि इसके जो सेलर्स हैं वो कम होंगे और बायर्स ज़्यादा होंगे। फाइनेंस की दुनिया का एक बेसिक उसूल है और वो ये कि किसी चीज़ की जो प्राइस है वो तब बढ़ती है जब उसके सेलर्स कम हो और बायर्स ज़्यादा हों। और वही बात यहाँ पर बिल्कुल लागू हो जाती है कि इसके आने वाले वक्त में मुझे लगता है कि सेलर्स जो है वो बहुत कम होंगे और बायर्स जो है बढ़ते जाएंगे डे बाय डे। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पर चार्ट दिखा देता हूँ। फॉर एग्जांपल इसको वन मंथ का कर लेते हैं, ठीक है। ये वन मंथ का आप चार्ट अगर देखें तो ये फोर्टीन अक्टूबर को यहाँ पर लिस्ट हुआ है और इसकी प्राइस शुरू हुई है तकरीबन सेवन सेंट्स से। सेवन सेंट से इसकी प्राइस शुरू होकर आप देखें कि कितने दिन में इसकी प्राइस बढ़ी है। फोर्टीन अक्टूबर और आप जब वीडियो देख रहे हैं ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर, ठीक है, कितने दिन हो गए, सिर्फ एक हफ्ता, ठीक है, एक हफ्ते के अंदर अंदर मतलब सिर्फ आठ या नौ दिन में इसकी प्राइस का डबल हो जाना इस तरह, ये खुद ही बताता है कि इसकी जो टीम है वो भी अच्छे तरीके से काम कर रही है। नंबर टू, इन्होंने जो सिस्टम बनाया है बर्निंग का या फिर लिक्विडिटी का या फिर होल्डर्स को रिवार्ड का, ये सारा यहाँ पर अच्छा काम कर रहा है और इसकी प्राइस में आपको एक अप ट्रेंड जो है वो कंटिन्यूअसली नजर आता है। अब जो मैं आपको दोस्तों बर्निंग का सिस्टम बता रहा हूँ या टोटल सप्लाई का सिस्टम मैंने अभी आपको बताया, वो यहाँ पर अपडेट होता रहता है कंटिन्यूअसली। आप देख सकते हैं ये इनकी वेबसाइट मैंने खोली हुई है, नेम यहाँ पर मिल जाता है, सिंबल, डेसिमल्स वगैरह हर चीज़ यहाँ पर आपको मिलती है। और सप्लाई एट लॉन्च आप देख सकते हैं इक्कीस करोड़ है फॉर एग्जांपल। तो करंट सप्लाई आप देख सकते हैं ये है, जबकि ऑटो बर्न सप्लाई आप देखें यहाँ पर तो अपडेट होती रहती है। इक्कीस करोड़ टोकन्स में से दोस्तों सिर्फ आठ दिन में hundred and thirty one thousand four hundred and seventy two जो कॉइन्स हैं या टोकन है ये बर्न हो चुके हैं। मतलब एक लाख इकतीस हज़ार जो टोकन है वो ऑलरेडी बर्न हो चुके हैं सिर्फ पिछले आठ या नौ दिन में। अब यहाँ से आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं कि इसकी बर्निंग का जो सिस्टम है वो किस तरह काम कर रहा है। एक और बात भी बहुत ही अच्छी है दोस्तों, वो ये कि ये माइनिंग नहीं हो रही इसकी, मतलब मिंटिंग नहीं हो रही। जिस तरह Bitcoin है वो अगर आप इस वक्त बर्न भी कर दें तो फिर कल कोई और उसको जो है ना वो माइन कर देगा, तो फिर जो सर्कुलेशन सप्लाई है उसकी वही सेम हो सकती है, मतलब किसी हद तक। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, मतलब ये एक बार बनाया जा चुका है और इससे ज़्यादा टोकन इसके नहीं बनने, जबकि बर्निंग इसकी कंटिन्यूसली अगर इस तरह से इस क्वांटिटी के साथ चलती रहती है तो फिर आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं कि आने वाले एक दो सालों में इसकी प्राइस कहाँ तक जा सकती है। एक बात दोस्तों मैं आपको और भी बताऊं यहाँ पर कि पहली जब मैंने इस पर वीडियो बनाई थी, जिसका मैंने आपको कहा कि लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, अगेन कहता हूं कि वो वीडियो आप ज़रूर देखें दोस्तों। आपके वो दस पंद्रह मिनट जो है वो कल आपको एक अच्छा प्रॉफिट दे सकते हैं अगर वो वीडियो आप देखेंगे। तो वो वीडियो देखने के बाद कुछ दोस्तों ने कमेंट किया था कि भाई यहाँ पर गैस का इशू है, गैस फीस का इशू है, मतलब ज़्यादा है ये वो, तो वो भी दोस्तों हल किया जा चुका है। अब जब आप इसकी ट्रेड करते हैं, इसको जब बाय करते हैं तो सिर्फ आपके 50 सेंट मतलब आधा डॉलर जो है वो गैस फीस के तौर पर खर्च होता है, इससे ज़्यादा नहीं। जबकि आप Safemoon वगैरह को देखें तो तकरीबन आपके ढाई से तीन डॉलर जो है वो उसमें कट जाते हैं। लेकिन अगर आप उसको देख रहे हैं जो कि मैंने आपको कहा कि अगर आप हंड्रेड डॉलर के बाय करते हैं तो एक्चुअली आपको दोस्तों एट्टी डॉलर के मिलेंगे, तो वो एक अलग चीज़ है। एक्चुअली वो फिर आप ही को दिए जाएंगे अगर आप तीन महीने के लिए होल्ड करेंगे। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि ये कोई पंप डंप सिस्टम ही नहीं है, यहाँ पर इन्होंने रखा हुआ ऐसा एक कॉइन है कि जो ग्रेजुअली इसकी प्राइस जो है वो अप होती जाएगी, क्योंकि बर्निंग का सिस्टम है और फिर यहाँ पर मार्केट कैप भी इनकी बढ़ती जाएगी। तो पंप डंप ये नहीं हो सकता। फ्लक्चुएशन ज़रूर होगी यहाँ पर, क्योंकि थोड़ी बहुत जो बाय सेल होती रहती है वो ज़रूर होगी, लेकिन एक अचानक से बहुत ज़्यादा इसकी प्राइस बढ़ जाए एक घंटे के अंदर अंदर और बहुत ज़्यादा गिर जाए, मुझे इसमें ऐसे चांसेस नज़र नहीं आते होते हुए। अब दोस्तों मैं आपको इसका चार्ट दिखा देता हूँ। वैसे हमने कॉइन मार्केट कैप पर देखा, जब मैंने इस पर फर्स्ट वीडियो बनाई थी तो इसकी प्राइस दोस्तों चल रही थी टेन सेंट, ये उसके बाद 17 सेंट तक इसकी प्राइस गई है। इस वक्त भी आप अगर देखें तो तकरीबन 15 सेंट तक इसकी प्राइस, लेकिन अगर ट्रेंड की बात करें तो ट्रेंड आपको कंटिन्यूसली अप ही नज़र आता है। यहाँ से भी इसकी प्राइस फिर अगेन ऊपर गई, अब नीचे ज़रूर आ रही है, लेकिन यहाँ से कोई ज़्यादा नीचे आने के चांसेस मुझे नहीं लगते, मे भी आ जाए, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड करेंगे तो आपको अच्छा एक प्रॉफिट यहाँ से मिल सकता है। मैं इस चार्ट का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ ताकि आप अगर कंटिन्यूसली इसकी प्राइस को चेक करना चाहें तो कर सकते हैं। वैसे आपको कॉइन गिको पर या कॉइन मार्केट कैप पर भी इसकी जो रिसेंट प्राइस होगी, अपडेट्स होंगी, वो वहाँ से भी मिल सकती हैं, आप देख सकते हैं। इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में होगा दोस्तों। I think दोस्तों ये वीडियो ज़रूर आपको पसंद आई होगी। जितनी भी इंफॉर्मेशन मैंने इस टोकन के बारे में आपको दी है वो ज़रूर आपको समझ में भी आई होगी। वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।